नमस्कार, न्यूज़ फ्लैश में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबरों की ओर। पुलिस अधीक्षक हनुमान प्रसाद जिला डीडवाना कुचामन के निर्देशन में व जिनेन्द्र जैन अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक परबतसर तथा भवानी सिंह व्रत अधिकारी व्रत मकराना के निकटतम सुपरविजन में सुरेश कुमार थानाधिकारी पुलिस थाना मकराना के नेतृत्व में मैं टीम द्वारा ग्राम मनाना में दीपावली के दिन मारपीट करने और वाहनों में तोड़फोड़ करके आग लगाने की घटना कारित करने वाले तीन आरोपियों को शक्ति सिंह, प्रवीण सिंह व शिवराज सिंह को गिरफ्तार किया है। घटना के अनुसार प्रार्थी बंसीराम रायका निवासी टांका की ढाणी मनाना पुलिस थाना मकराना ने एक रिपोर्ट इस आशय की पेश की थी। इकतीस दस चौबीस को रात्रि साढ़े बारह बजे की बात है। मैं और मेरे परिवार के सदस्य सभी घर में खाना खाकर सो गए थे। एकदम बाहर आवाज़ आई तो मैं मकान से बाहर आकर देखा तो मेरे मकान की चार दीवारी के अंदर रात्रिकालीन गृह भेदन करके हमारे परिवार को जान से मारने के इरादे से हाथों में लाठियां, फरसी, हाकी लेकर घुस गए, जो अमित सिंह पुत्र गुलाब सिंह, शिवराज सिंह पुत्र लक्ष्मण सिंह, शक्ति सिंह पुत्र करण सिंह, प्रवीण सिंह पुत्र करण सिंह, प्रदीप सिंह पुत्र भूपेंद्र सिंह निवासीगण टांका की ढाणी मनाना, कुलदीप सिंह निवासी चावंडिया, अभय सिंह निवासी लोरोली, राहुल सिंह निवासी राजलिया, सोनू सिंह निवासी राथलिया, अरविंद सिंह निवासी लोरोली, बबलू सिंह निवासी लोरोली, गोवर्धन सिंह निवासी लोरोली व दस पंद्रह अन्य व्यक्ति थे जो सभी हथियारों से लैस थे। मेरे घर में खड़ी गाड़ियां स्कॉर्पियो और एक ट्रैक्टर खड़ा था, उसमें भी तोड़फोड़ कर रहे थे। लोगों ने मेरी स्कॉर्पियो गाड़ी व ट्रैक्टर को जला दिया। घर में खड़ी एक बुलेट मोटरसाइकिल, स्प्लेंडर बाइक और स्कूटी में भी तोड़फोड़ करके क्षतिग्रस्त कर दी। मेरे और मेरे परिवार के लोगों के साथ गंभीर मारपीट की गई। रिपोर्ट पर मकराना पुलिस ने प्रकरण दर्ज कर अनुसंधान में सब इंस्पेक्टर रामनिवास थाना मकराना के द्वारा प्रारंभ किया गया। घटना की गंभीरता को मद्देनजर रखते हुए मुलजिमानों की गिरफ्तारी के लिए रामनिवास उप निरीक्षक थाना मकराना के नेतृत्व में टीम का गठन किया गया। टीम द्वारा बेहतर फील्ड इंटेलिजेंस और आसूचना व तकनीकी के आधार पर आरोपियों का पता लगाकर शक्ति सिंह, प्रवीण सिंह व शिवराज सिंह को बोरावड़ से दस्तयाब कर बाद अनुसंधान गिरफ्तार किया गया। मुलजिमान से प्रकरण के संबंध में अनुसंधान किया जा रहा है। वारदात में संलिप्त अन्य मुलजिमान की तलाश की जा रही है। कार्रवाई टीम में constable Deen Mohammad, constable Sukhdev Gujar, constable Balveer, constable Ankit Sharma, Birbal Ram वाहन चालक, कांस्टेबल लतीफ़ खां का विशेष योगदान रहा।